1979 में मेरा DSP और MLA दोनों में एक साथ चैन हुआ मेरे एक दोस्त ने जब मुझसे पूछा कि गवर्मेंट बनना है यह सवन तो बस मैंने तभी राजनिती जोईन करने है नसल यह शब्द है स्वर्गे रामिलास पासवान की रामिलास पासवान ने इन 32 शब्दों में अपने राजनिती जोईन करने की वजह बता दे आज रामिलास पासवान की जैनती है आज अगर वो इस दुनिया में होते तो आज उनकी उम्र 77 साल होती रामिलास पासवान की जहनती को उनके बेटे चिराग पासवान आज पतना में और हाजी पुर जो की उनकी कर्म भूमी रही है वहां मनाने जा रहे हैं रामिलास पासवान का जीवन, उनका राजनितिक जीवन काफी सफल रहा, रामिलास पासवान को पदम भूशन से नवाजा लिया। इस वीडियो में हम आपको रामिलास पासवान के राजनितिक सफर का दौरा कड़ाने जा रहे हैं। आठ अक्टूबर 2020 को मंत्री पत पर रहते हुए रामिलास पासवान ने आखडी सांस ली थी 2019 में देश के संसदी इतिहास में एक वक्त ऐसा भी था जब रामिलास पासवान अपने तीनों भाईयों और बेटे के संसद के सदस थे मतलब एक परिवार के चार-चार लोग मिंबर ओफ पारलिया में ते तब देश के सबसे पावरफुल पॉलिटिकल फैमली में पासवान परिवार को माना गया मौसम विग्यानिक का नाम लालू यादब ने ऐसे दिया कि रामिलास पासवान के साथ और जीवन चिपका रहा रामिलास पासवान को राजनिती का मौसम विग्यानिक कहा जाता था क्योंकि वे चुनाओं से पहले ही समझ जाते थे कि हवा किस तरब बह रही रामविलास पासवान उन गिने चुने लोगों में हैं जो कभी भी सरकार से बाहर हुए ही नहीं वो तीसरे मोर्ची की सरकार में मंत्री बनते थे इंडिये के सरकार में भी मंत्री बनते रहे UPA के सरकार में भी मंत्री बने थे दोबारा से इंडिय के सरकार में फिर मंत्री बने रामविलाज पासवान को सबसे पहरे लालुपरसाद यादब ने मौसम वेज्ञानिक का तमगा दिया लेकिन उन पर किताब लिखने वाले पत्रकार ने अपने पुस्तक रामविलास पासवान संकल्प, संघर्ष और साहस में इस बात को खारिच कर दिया उन्होंने इसका सारा दोश बिहार के पुर्व मुख्य मंत्री लालुपरसाद यादप के मत्थे मढ़ा था आपको बता दें कि रामविलास पासवान अपने सियासी करियर में छह प्रधान मंत्रियों के साथ काम कर चुके हैं पहले वार वो 1989 में वीपी सिंग की सरकार में मंत्री बने थे दूसरी वार 1996 में देव गौड़ा और गुजराल सरकार में वे रेल मंत्री बने थे साथे 1999 में अटल बिहारी वाजपई की सरकार में रामविलास पासवान संचार मंत्री थे 2004 में वे यूपीय से जुड़े और मनमोहन सरकार में रसायन मंत्री बने 2014 में इंडिये में शामिल हुए और फिर नरेंद्र मोदी की सरकार में खाद आपुर्ती मंत्री बनाए गए मोदे सरकार के दुबारा सत्ता में वापसी होने पर भी मंत्री बने नवंबर 2019 में अरुन जेटली की शंधाजली सभा में रामविलास पासवान ने कहा था कि पीअ मोदी से उन्हें डर लगता है कोई बात कहने में धिजक होती है हाला कि फिर बात समलते हुए उन्होंने कहा कि श्रद्धा की कारण वे उनसे कुछ नहीं कह पाते दरसल अरुन जेटली और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की वर्किंग स्टाइल की पासवान तुलना कर रहे थे उस वक्त उन्होंने कहा कि हम लोगों को जो लगता था डर के मारे परधान मंतरी नरिंद्र मोदी जी से हम लोग साफ साफ शरद्धा की वजह से नहीं कह पाते थे इसके बाद भी बहुत कुछ कहें मगर तब पासवान का ये बयान मीडिया में सुड़किया बनी रही वहीं आपको बता दें कि राम विलास पासवान को सियासत विरासत में नहीं मिली थी बलकि उन्होंने अपनी काबिलियत से हासल की पढ़ने लिखने में तेज तर्रार राम विलास पासवान का सेलेक्शन 1979 में DSP पद के लिए हुआ था 1979 में वो पहली वार सर्योक सोशलिस्ट पार्टी से बिहार विधान सभा के लिए विधायक भी चुने गए थे तभी वेगु सराय के रहने वाले राम विलास पासवान के दोस्त और समाजवाती नेता ने उन्हें राजनीती में आने के लिए प्रिरित किया अपने राजनीती करियर को लेकर साल 2006 में राम विलास पासवान ने एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने कहा था कि 1979 में मेरा DSP और MLA दोनों में एक साथ चैन हुआ तब मेरे एक मित्र ने पूछा कि बताओ गवर्मेंट बनना है या सविट बस तभी मैंने राजनीती जॉइन कर ली तब राम विलास पासवान की दिशा तैह हो गई हमेशा सूट बूट और वेल मेंटन दिखने वाले राम विलास पासवान ने बहुत आदर्श वाती राजनीती तो नहीं की मगर बिहार के पासवान परिवार की हैसियत आज जो भी पटना से लेकर दिल्ली तक दिखाई देती है उसकी बीज राम विलास पासवान नहीं बोई थी फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रिए फर्स्ट विहार जार करन अगर आप हमें फीजबुक पर देख रेत हमारे बेच को फॉलो करें अगर आप हमें यूटूब पर देख रेत हमारे चैनल को जरूर सबस्काइब करें कमेंट बॉक्स में हमें ये भी बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा लोग यहां दिल्ली बंबई में घर पर खरीदते जा रहे हैं और एक ये सहाब है कि अपना घर बेच लिए है अपना एक नया घर खरीद भी तो रहे है ना नया घर खरीद रहे हैं पुर्णिया में पुर्णिया में अच्छी बात है लेकिन अपने घर खरीदना बड़ी बात है देखिए पुर्णिया में पनोर्मा सिटी और पनोर्मा हाइट दोनों जगा का अप्शन उपलब है देखिए और बुक कराईए बतलब अपने शहर में अपना घर जी बिलकुल अब कीज़े घर वापसी पुर्णिया के पैनोर्मा सिटी और पैनोर्मा हाइट में पैनोरमा सिटी और पैनोरमा हाइट आपके शहर में आपका अपना घर